आमड़ी फाटा की ओर से आ रहे ट्रक को पारशिवनी की ओर से जा रहे ट्रक ने नयाकुंड के पास जोरदार टक्कर मार दी, जिसमें ट्रक चालक गंभीर रूप से घायल होने की वारदात इतवार की रात तीन बजे हुई। मिली जानकारी के अनुसार ट्रक क्रमांक एम एच चालीस बी एल दो आठ छह सात पारशिवनी शहर की ओर से आमड़ी फाटा की ओर बड़ी तेजी से जा रहा था। वहीं आमड़ी फाटा की ओर से पारशिवनी की ओर जा रहे ट्रक क्रमांक यूपी बासठ बी टी पाँच एक एक सात को नयाकुड गांव के पास इतवार की रात तीन बजे टक्कर मारने से ट्रक चालक राजेश भैरव गुर्ते, जो कि कनान का रहने वाला था, वो गंभीर रूप से घायल हुआ, जिसमें ट्रक चालक का हाथ टूट गया। वहीं इस घटना में दोनों ट्रक को भारी नुकसान भी हुआ। वारदात की जानकारी मिलते ही पारशिवनी पुलिस घटनास्थल पर जाकर घायल ट्रक चालक राजेश को घायल अवस्था में पारशिवनी ग्रामीण अस्पताल में दाखिल किया गया, पर राजेश गंभीर रूप से घायल होने से उसे डॉक्टरों ने उचित उपचार के लिए nagpur भेजा। घटना की आगे की जांच पारशिवनी पुलिस कर रही है। आए दिन इस मार्ग पर वाहनों में भिड़ंत होती रहती है। दो दिन पहले ही पालोरा फाटा यहाँ दो ट्रकों में भिड़ंत हुई थी, जिसमें दोनों ट्रक चालक बाल बाल बच गए। रोजाना यहाँ से ओवरलोड रेती के ट्रक चलते रहते हैं। वहीं रेती की ढुलाई बड़े पैमाने पर की जाती है, जिसमें क्षमता से ज्यादा रेत भरकर यह ट्रक इस मार्ग से बड़े ही तेजी से चलते हैं, जिससे आए दिन एक्सीडेंट होते रहते हैं, जिसमें चोरी की रेत रॉयल्टी के बिना बड़े पैमाने पर यहाँ से बाहरी राज्य में रेत भेजी जाती है। पर प्रशासन की ओर से किसी भी प्रकार की कार्रवाई नहीं होने से वारदातों में बढ़ोतरी हो रही है। क्षमता से अधिक रेती भरे ट्रक, कोयला ले जाते ट्रक दिन रात बिना रोक टोक के धड़ल्ले से यहाँ से गुजरते रहते हैं। फिर भी पुलिस प्रशासन तथा महसूल विभाग रेती चोरी करने वालों तथा ओवरलोड ट्रक चालकों के खिलाफ कार्रवाई करने से कतरा रहे हैं, जिससे अधिकारियों पर इस काम में लिप्त होने का संदेह नागरिकों द्वारा जताया जा रहा है। इसलिए जिलाधिकारी, पुलिस अधीक्षक, परिवहन विभाग, आरटीओ ने इन अवैध व्यवसाय करने वालों के खिलाफ कड़ाई से कार्रवाई करने की मांग नगर वासियों द्वारा की जा रही है। INBCN NEWS के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।